हमें जागना होगा। आदरणीय माँ, सादर चरण स्पर्श। मुझे काफी समय से कोलकाता के समाचार नहीं मिले हैं। आशा करता हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे। मैं समझता हूँ कि आपने शायद समयाभाव के कारण पत्र नहीं लिखा है। माँ, विद्यार्थी जीवन समाप्त होने पर हमें कर्म क्षेत्र में प्रवेश करना है। फिर हम जीवन भर गधे की भांति परिश्रम करेंगे और अंत में हमारा देहांत हो जाएगा। माँ, आप जीवन में मुझे किस क्षेत्र में कार्य करते देखकर प्रसन्न होंगी? मुझे ज्ञात नहीं कि आपकी आकांक्षा क्या है। बड़ा होने पर मैं किस पद पर नियुक्त हूँ जिससे आपको प्रसन्नता होगी? माँ, क्या जज, मजिस्ट्रेट, बैरिस्टर अथवा किसी शासकीय पद पर मेरे नियुक्त होने से आपको सर्वाधिक प्रसन्नता होगी? जब धन कुबेर समझकर लोग मेरी पूजा करेंगे तब आपको आनंद मिलेगा। बहुत से साधन, गाड़ी, घोड़ा, मोटर कार होंगी, बहुत से नौकर चाकर होंगे और विशाल भवन होगा, बड़ी जमींदारी होगी, तब आपको सुख मिलेगा। अथवा दरिद्र होकर भी मैं विद्वान और गुणी व्यक्तियों के द्वारा सम्मानित होऊँगा, तब आपको प्रसन्नता होगी। मेरी तीव्र इच्छा है कि आप मुझे बताएँ कि मुझे कैसा देखकर आपको प्रसन्नता होगी। आज सुबह से ही मन में बार-बार विचार आ रहा है कि क्या गुलाम भारत में एक भी संतान स्वार्थ रहित नहीं है या भारत माता इतनी अभागी है? कहाँ हैं वे वीर आर्य जो भारत माता के लिए अपने प्राण दे सकें? अब हमें जागना होगा। कब तक हम भारत की यही दुर्दशा देखते रहेंगे? चौरासी लाख योनियों के बाद हमें मनुष्य का यह जन्म मिला है। अगर हम इस जन्म में कुछ भी श्रेष्ठ न कर पाएं तो हमारा जीवन ही बेकार है। भगवान ने कलयुग में एक नई जाति बनाई है और वह है बाबू लोगों की जाति। यह जाति किसी अन्य युग में नहीं थी। भगवान ने हमें पैर दिए हैं, लेकिन हम दस बीस कोस भी पैदल नहीं चल सकते। भगवान ने हमें हाथ दिए हैं, पर हम श्रम वाला कुछ काम नहीं कर सकते क्योंकि हम बाबू हैं। हम श्रम को छोटे लोगों का काम समझकर उससे घृणा करते हैं। कारण है कि हम बाबू हैं। हम सब काम नौकरों से करवाना चाहते हैं। हाथ पैर चलाने में हमें कष्ट होता है क्योंकि हम बाबू हैं। गर्म देश में जन्म लेकर भी हम गर्मी सहन नहीं कर सकते और साधारण सी ठंड में हम कपड़ों से लद जाते हैं।
ज्ञान विवेक होते हुए भी हम उसका प्रयोग नहीं करते। मानवता की ओर हमारा ध्यान ही नहीं जाता। यही कारण है कि हमारा देश दिन प्रतिदिन पतन की ओर बढ़ रहा है। लेकिन अब समय आ गया है जब हमें अपना स्वार्थ त्याग कर भारत माता की सेवा में लग जाना चाहिए। आजकल मेरा दिल हर रोज भारत माता के रोने की आवाज सुनता है। शायद एक दिन और लोग भी इसकी ये आवाज सुन पाएंगे। मैं हमेशा भारत माता का सेवक बनकर रहना चाहता हूँ। यदि इस बीच आपकी सेवा न कर सकूं तो मुझे क्षमा कर दीजिएगा, क्योंकि आपकी सेवा में सिर्फ मेरा ही कल्याण होगा, लेकिन भारत माता की सेवा में पूरे राष्ट्र का कल्याण होगा। मेरी प्रभु से प्रार्थना है कि मैं संपूर्ण जीवन दूसरों की सहायता में बिता सकूं। मुझे आशा है कि वहां सब कुशल से होंगे। यहाँ सब सानंद हैं। कृपया मेरा प्रणाम स्वीकार करें और इस पत्र का उत्तर अवश्य ही दें। सदैव आपका प्रिय पुत्र सुभाष।